हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube चैनल fasttricks पर। ये एक इंडिया का ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको 11th और 12th की बायोलॉजी का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करवाता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और प्रेस कर देना आपको बेल आइकन, ताकि जो भी नई अपडेट्स आपको प्राप्त होती रहे। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ लिया था जो Tissue के बारे में था, है ना। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं Organ and Organ System, है ना। किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं? Organ and Organ System। और आगे जो थ्री animals भी है उनके बारे में भी हम जो कि डिस्कस करेंगे। आज कॉकरोच, कॉकरोच और अर्थवर्म्स, ये मतलब इनमें से आज earthworm को लेंगे, ठीक है, एक लेंगे आज earthworm को, ठीक है। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं। तो इसमें कहा है Organ and Organ System, है ना, Organ and Organ System। अब इसको देखते हैं मीनिंग क्या होता है Organ and Organ System। तो basic tissue, basic tissue mentioned above जो हमने ऊपर पहले देख लिए थे, तो ये जो Tissue होते हैं ये ऑर्गेनाइज होते हैं। ऑर्गेनाइज होकर क्या करते हैं, organise to form organ which is which in turn associate to form organ system, ठीक है। तो जो Tissue होते हैं, Tissue से बनता है Organ, एंड Organ है वो टर्न इनटू, जो कि ये एसोसिएट होंगे फिर बनाएगा organ system, ठीक है। हाँ, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। Such in such an organise organisation is essential for, ये इस टाइप का organisation होता है जो कि more efficient and better coordinated activities of million of cells constituting in an organism. ये मोर एफिशिएंट होता है, इस टाइप का जो, अ, है वो organisation है वो बहुत एसेंशियल एंड मोर एफिशिएंट होता है। जो, जो बड़े ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो मिलियंस ऑफ सेल्स वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें, है ना, उनमें ये बहुत एफिशिएंट होता है, बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। Next, each organ in our body is made of one और मोर टाइप ऑफ Tissue, ठीक है। अब देखो बॉडी में Organ है वो Tissue से मिलकर बना होता है, Tissue से, है ना। तो जैसे एग्जांपल से देखें हम तो हार्ट का एग्जांपल दिया हुआ, हार्ट में फोर टाइप Tissue पाए जाते हैं, चारों Tissue पाए जाते हैं, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, neural, ये सारे के सारे होते हैं, ठीक है, जो Tissue इसमें प्रेजेंट होते हैं। मतलब Tissue से ही तो Organ बनते होते हैं, Organ बनते हैं, है ना। नेक्स्ट, We also notice uh, after some careful study that the complexity in organ and organ system displays certain discernible trends, है ना। जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो एक दिन से नहीं आई है, वो कई कई सालों से आई है, मतलब कहीं जो इवोल्यूशनरी ट्रेंड चला है उनमें तभी उनमें डिसर्नेबल ट्रेंड आया है, ठीक है। जो कॉम्प्लेक्सिटी आई है ऑर्गन्स में, है ना, वो एक दिन से नहीं आती है, ठीक है। नेक्स्ट जो कि हम इवोल्यूशन चैप्टर है जो कि ट्वेल्थ क्लास में उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट यू, ठीक है, introduce morphology and three organism है डिफरेंट, ठीक है। अब थ्री ऑर्गेनिज्म इसमें जो बताए हैं, बट हम है वो इसमें तीनों ही पढ़ लेंगे, कोई बात नहीं, उसमें क्या है, तीनों ही पढ़ लेंगे, जो कि फ्रॉग है, कॉकरोच, Earthworm ये है, ठीक है। And different evolutionary levels to show their organisation and functioning, ठीक है। हाँ चलो, मॉर्फोलॉजी किसके लिए होता है रेफर, ठीक है, मॉर्फोलॉजी, ठीक है। Morphology refer to study of form और एक्सटर्नली विजिबल फीचर, है ना, जो हमें बाहर से दिखाई देता है ना, जो एक्सटर्नली विजिबल फीचर, उसके लिए हम मॉर्फोलॉजी रेफर करते हैं, ठीक है। स्टडी ऑफ फॉर्म और एक्सटर्नली विजिबल फीचर, ठीक है। Next, in the case of plant और microbes the term morphology precisely means only this, मतलब बस यही है कि एक्सटर्नली विजिबल फीचर का जो है वो स्टडी करते हैं, ठीक है। बट animals में क्या होता है, animals में होता है एक्सटर्नल अपीयरेंस, जो बाहर से दिखने वाले ऑर्गन्स है एंड Organ जो पार्ट है उनका भी स्टडी करते हैं, ठीक है, उनका भी स्टडी करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। पार्ट्स का भी स्टडी करते हैं और बाहर से दिखते हैं उनका भी स्टडी करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब एनाटॉमी क्या होती है? एनाटॉमी होती है वो इंटरनल ऑर्गन्स की स्टडी होती है, ठीक है। इंटरनल Organ की जो मॉर्फोलॉजी ऑफ इंटरनल Organ, उनकी इंटरनल Organ की स्टडी है बस। हाँ, और इसके बारे में जो है ना कॉकरोच और ये वगैरह देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है वो Earthworm है, ठीक है। सबसे पहला है वो ऑर्गेनिज्म अपने पास आता है Earthworm, है ना। Earthworm है वो एनिलिडा जो फाइलम है उसका मेंबर है, ठीक है। Earthworm एनिलिडा का है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। Earthworm is reddish brown terrestrial invertebrate that inhabits, है ना, जो चलो इसका समझाते हैं। ये कैसा होता है, ब्राउन रेडिश, जो भूरा लाल होता है, भूरा लाल, लाल भूरा होता है, ठीक है। और टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट्स है, जो टेरेस्ट्रियल है, ठीक है, और इनवर्टिब्रेट है। और देख मैंने कहा ना कि जो एनिलिडा का मेंबर है, एनिलिडा क्या है, इनवर्टिब्रेट है, ठीक है। अच्छा, तो इन इनहेबिट्स, और ये जो सॉइल होती है ना, उसकी मॉइस्ट सरफेस में प्रेजेंट होता है। ऊपर की जो ये सॉइल है, ये सॉइल की काफ़ी लेयर्स होती है, इसकी ऊपर लेयर, अपर लेयर होती है ना, वो मॉइस्ट मॉइस्ट लेयर होती है, उसमें रहता है, ठीक है, जो कि upper layer of moist soil, ठीक है। During day time they live in burrow made by boring and swallowing the, और ये बिल में रहता है, बरोज, बरोज यानी कि बिल, बिल बनाता है जो मिट्टी को खाता है, निकलता है, है ना, उनसे ये बिल बनाता, उनमें रहता है, बरो बनाता है ना, पो जो, ठीक है, बरो बनाता है, बिल बनाता है, उनमें रहता है, ठीक है। और गार्डन में हम इन्हें देख सकते हैं ये कि जो इनका जो होता है ना faecal deposit known as worm casting, ठीक है, इसको हम वर्म कास्टिंग कहते हैं, याद रखना आप वर्म कास्टिंग, ठीक है। द कॉमन इंडियन है वो earthworm Pheretima and Lumbricus है, तो इंडियन वर्म है वो जो है वो earthworm है फेरेटिमा एंड लुम्ब्रिकस, ठीक है, याद रखना फेरेटिमा एंड लुम्ब्रिकस, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, मॉर्फोलॉजी, ठीक है, मॉर्फोलॉजी क्या होती है? मॉर्फोलॉजी हमने देख ली कि एक्सटर्नल Organ की स्टडी होती है ना, एक्सटर्नल जो फीचर होते हैं उनकी, ठीक है, हाँ, तो इसमें देखते हैं earthworm है लॉन्ग, अब देखो earthworm लॉन्ग होता है, सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, ठीक है, cylindrical, the body divide into, अब इसके पार्ट होते हैं वो hundred and one twenty, hundred to one twenty तक इसके जो सेगमेंट होते हैं, hundred to one twenty segment, then more than hundred short segment which are similar. अब सेगमेंट होते हैं वो सिमिलर होते हैं, सभी है वो सिमिलर होते हैं, इनको मेटामियर्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Metameres. It is called also called metamere, ठीक है, जो हमने देख लिया। The dorsal surface of the body is marked by dark median mid dorsal line, है ना, जो कि डोर्सल है वो ब्लड वेसल है along the longitudinal axis of the body, ठीक है। ये earthworm है, ठीक है, ये earthworm है, ठीक है, ये earthworm है, ठीक है, ये earthworm है। इसके जो डोर्सल व्यू है उस पर एक मीडियन, मीडियन लाइन होती है, ठीक है, मीडियन जो मिड डोर्सल लाइन, ये डोर्सल साइड की लाइन है, ये है वो डोर्सल ब्लड वेसल्स होती है, ठीक है, ये डोर्सल ब्लड वेसल्स को ही तो इसने मीडियन मिड डोर्सल लाइन कहा है, ठीक है, जो कि लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में होती है, ठीक है, ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The ventral surface is distinguished by the presence of genital openings, है ना, जो वेंट्रल साइड होती है ना, वेंट्रल सरफेस पर, उस पर जेनाइटल Organ जो ओपनिंग होती है, ठीक है, जेनाइटल ओपनिंग होती है ना, इससे, इससे हम इसमें डिफरेंस करते हैं, जो इससे हमने इसको डिस्टिंग्विश्ड किया है, ठीक है, डिस्टिंग्विश्ड किया है ना, जो किससे किया है, जो, आ, जो कि वेंट्रल सरफेस पर किसकी जो ओपनिंग है, जेनाइटल ओपनिंग से, ठीक है, वेंट्रल सरफेस पर जेनाइटल ओपनिंग से हमने डोर्सल सरफेस को डिस्टिंग्विश्ड किया है, ठीक है। Next, Anterior end consist of the mouth and prostomium, ठीक है। अब देखो जो एंटीरियर पार्ट है, जो आगे का पार्ट है, ठीक है, जो एंटीरियर पार्ट है वो है वो उस पे प्रोस्टोमियम होता है, ठीक है, एंड जो माउथ होता है, ठीक है। Anterior end consist of mouth and prostomium. अब प्रोस्टोमियम क्या करता है, प्रोस्टोमियम है वो कवरिंग ऑफ, प्रोस्टोमियम है वो कवरिंग ऑफ माउथ है, ठीक है। प्रोस्टोम ए लोब, अब ये लोब है, एक आगे एक ऐसे टाइप से लोब होती है जो कि serve a covering for the mouth है ना। अब ये माउथ की, माउथ को कवर करता है and ways to force open crack in the soil to which the earthworm may crawl, है ना। जो earthworm आगे अर्थ जो सॉइल में जाता है ना, तो इसकी हेल्प से जो प्रोस्टोमियम होता है उसकी हेल्प से ये है वो अर्थ में जो सॉइल में है वो क्रैक करता है और आगे अपना रास्ता बनाता जाता है, ठीक है। इसकी, इसकी से, इसकी वजह से, ठीक है, किसकी वजह से, इस प्रोस्टोमियम से है वो ये आगे चलता जाता है, ठीक है, उसको निगलता जाता है और ये बिल बनाता जाता है आगे, ठीक है। Next the prostomium in sensory function, ठीक है, जो प्रोस्टोमियम है ना वो फंक्शन में सेंसरी होता है। कैसा होता है, सेंसरी, सेंसरी होता है। The first body segment is called peristomium. अब देखो ये सेंसरी हो गया, ठीक है। नेक्स्ट जो पेरिस्टोमियम है वो first segment, first segment is called peristomium, first segment को पेरिस्टोमियम बोलते हैं और बक्कल सेगमेंट, ठीक है, बक्कल सेगमेंट भी बोलते हैं, ठीक है, विच कंटेन्स द माउथ. अब इसमें जो पेरिस्टोमियम होता है इसमें माउथ होता है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। जो पेरिस्टोमियम होता है ना उसमें माउथ होता है, ठीक है, बक्कल सेगमेंट, ठीक है। इन मैच्योर वर्म, अब देखते हैं आगे मैच्योर में क्या होता है, मैच्योर वर्म में क्या होता है, ठीक है, मैच्योर वर्म में क्या होता है, मैच्योर वर्म में, मैच्योर वर्म में है वो सेगमेंट है वो सेगमेंट है वो 14 to 16 are covered by prominent dark band of glandular tissue called clitellum. अब देखो मैच्योर में क्या होता है, मैच्योर होता है ना उसमें जो 14 एंड 16, अ, जो कवर्ड 16 है वो 14 टू 16, 14 टू 16 जो होते हैं ना, 14 टू, 14 टू 16 यानी कि 14, 15, 16 ये ग्लैंडुलर पार्ट होते हैं, ग्लैंडुलर पार्ट एंड डार्क होते हैं थोड़े, है ना, prominent dark band of glandular tissue. अब ये ग्लैंडुलर होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं क्लाइटेलम। क्या बोलते हैं, क्लाइटेलम, है ना, क्या बोलते हैं, क्लाइटेलम, है ना, क्लाइटेलम, ठीक है, राइटिंग सही नहीं है, कोई बात नहीं। क्या बोलते हैं? क्लाइटेलम, है ना, क्लाइटेलम बोलते हैं। जो 14 टू 16 होते हैं वो ग्लैंडुलर पार्ट होते हैं। 14, 15, 16 ग्लैंडुलर पार्ट होते हैं जिन्हें क्लाइटेलम कहते हैं, Tissue कॉल्ड क्लाइटेलम, है ना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। और इस तरह से ये बॉडी को थ्री टाइप्स में, थ्री प्रोमिनेंट रीजन में डिवाइड कर देता है, जिसमें प्री क्लाइटेलर, क्लाइटेलर, पोस्ट क्लाइटेलर, है ना। जो, जो ये क्लाइटेलम है जो कि 14 टू 16 होता है, ये क्लाइटेलम है। तो इससे पहले वाला पार्ट है वो प्री क्लाइटेलर पार्ट, ये क्लाइटेलर पार्ट जो कि क्लाइटेलम है उसमें, ठीक है। और उसके जो बाद का आफ्टर the clitellum is जो तो जो होता है वो होता है पोस्ट क्लाइटेलम, है ना, पोस्ट क्लाइटेलम ये हो गया। और इन सेगमेंट को हमने क्या बोला था? मेटामियर, जो कि सिमिलर सेगमेंट होते हैं उन्हें हम मेटामियर बोलते हैं, ठीक है। ये मेटामियर सेगमेंट को मेटामियर बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो ये देखो फर्स्ट सेगमेंट है वो उसको पेरिस्टोमियम बोलते हैं, और आगे की ये कवरिंग है जो एक लोब है उसे हम कहते हैं प्रोस्टोमियम। क्या बोलते हैं? प्रोस्टोमियम। ये माउथ ओपनिंग है, ये रिंग ऑफ सिटी, अब सिटी के बारे में अभी पढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, ये एनस है जो लास्ट सेगमेंट में होता है, ठीक है, लास्ट सेगमेंट में एनस होता है, है ना, ये, ठीक है। और जो हमने देखा ना डोर्सल साइड पे तो आ, अलग चीज़ है। डोर्सल साइड पे जो हमने देखा ना एक मीडियन लाइन थी, है ना, डोर्सल साइड है, और वेंट्रल साइड पे, वेंट्रल साइड में जेनाइटल Organ होते हैं, है ना, जेनाइटल पोर होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट बढ़ते आगे देखते हैं, है ना। नेक्स्ट अब देखो, four pair of spermathecal aperture are situated on the ventrolateral side of the intersegmental grooves, है ना, फिफ्थ टू सिक्स सेगमेंट, है ना। तो इसने क्या कहा है, four pair, four pair of, four pair of, four pair of, जो फोर पेयर है, ठीक है, four pair of, four pair of है वो स्पर्मेथिकल एपरेचर, है ना, जो स्पर्मेथिकल एपरेचर होती है ना उनके पेयर, ठीक है, फोर पेयर होते हैं वो स्पर्मेथिकल एपरेचर के होते हैं, जो कि वेंट्रोलेटरल साइड में है वो प्रेजेंट होते हैं, वेंट्रोलेटरल साइड, और कहाँ, इंटर सेगमेंट। अब देखो एक ये सेगमेंट है, अनदर ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट से, जो फिफ्थ टू नाइन होता है, fifth to nine, six seven eight nine, है ना। तो ये इंटर सेगमेंट यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो वन वन पेयर होते हैं, एक पेयर ये, second, third pair, fourth pair. तो इस टाइप से स्पर्मेथिकल जो होते हैं, ठीक है, एपरेचर होते हैं one two three four five six seven eight, तो हो गए ना फोर पेयर, है ना। तो ये होते हैं इंटर सेगमेंटल पर होते हैं, इंटर सेगमेंट ग्रूव यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया। फाइव टू सिक्स हमने देख लिया, फोर पेयर होते हैं, है ना। Next, a single female genital pore is present in the mid ventral line of fourteen segment, ठीक है। और जो फीमेल का जो जेनाइटल पोर होता है ना, फीमेल जेनाइटल पोर होता है, फीमेल जेनाइटल पोर होता है, वो होता है फोर्टीन सेगमेंट पे। कहाँ पर होता है? फोर्टीन सेगमेंट पे, फोर्टीन सेगमेंट के आ, है ना, फोर्टीन सेगमेंट के बीच में होता है, मिड वेंट्रल लाइन, मिड ये वेंट्रल साइड होता है और ये मिड वेंट्रल लाइन होती है, वहाँ पर होता है, ठीक है, फोर्टीन सेगमेंट में, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। A pair of male genital pore present on the ventrolateral side of eighteen segment. अब देखो जो जे, जो मेल जेनाइटल पोर होता है वो एटीन सेगमेंट पर होता है, एटीन्थ, एटीन्थ सेगमेंट, ठीक है, एटीन सेगमेंट पे होता है, वो होता है मेल जेनाइटल पोर, है ना। एटीन सेगमेंट पे होता है मेल जेनाइटल पोर, है ना, जो कि वेंट्रोलेटरल, वेंट्रल साइड और लेटरल, है ना, वेंट्रोलेटरल यहाँ पर होता है, ठीक है, वेंट्रोलेटरल साइड होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। किधर होता है? Ventrolateral side. Numerous minute pores called nephridia, कई सारे है वो नेफ्रिडिया पोर्स होते हैं ना, opens on the surface of the body. अब देखो नेफ्रिडिया होते हैं वो बॉडी की जो सरफेस होती है उधर ओपन होते हैं, ठीक है, ओपन होते हैं in each body segment except the first. अब फर्स्ट में ये नहीं होते, ठीक है, हाँ न, मतलब जो नेफ्रिडियोपोर तो होते हैं, कई होते हैं, ठीक है, जो बॉडी की सरफेस पे होते हैं, ठीक है, बॉडी की सरफेस पे होते हैं, बट जो सीटी है ना, सीटी, सीटी हेल्प, अब देखो सीटी होती है, सीटी के बारे में पढ़ते हैं, सीटी होती है ना, सीटी होती है वो फर्स्ट सेगमेंट में नहीं होती, ठीक है, जो कि एक्सेप्ट फर्स्ट, फर्स्ट में नहीं होती, लास्ट में भी नहीं होती, फर्स्ट में नहीं होती, लास्ट में नहीं होती और क्लाइटेलम में नहीं होती, क्लाइटेलम में भी नहीं होती, फर्स्ट लास्ट क्लाइटेलम, इसमें सीटी नहीं होती। सीटी का फंक्शन क्या है? सीटी का फंक्शन देखो, there are row of S shaped setae, है ना, embedded in the epidermal pits in the middle of each segment, जो सेगमेंट के बीच में होती है, ठीक है, एपिडर्मल पिट्स में होती है, ठीक है, एपिडर्मल पिट्स में प्रेजेंट होती है, ठीक है।
सीटी का फंक्शन क्या होता है? अब सीटी एक्सटेंडेड भी हो सकती है और रिट्रैक्ट हो सकती है, ठीक है। और सीटी का प्रिंसिपल रोल है वो लोकोमोशन कर भी, लोकोमोशन, जो लोकोमोशन करती है सीटी, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एनाटॉमी के बारे में पढ़ते हैं। The body wall of earthworm is covered externally thin non cellular cuticle, ठीक है। अब देखो ये बॉडी है ना, तो ये क्यूटिकल से लेयर होती है, ये क्यूटिकल की लेयर होती है, ठीक है, क्यूटिकल की लेयर होती है, क्यूटिकल, ठीक है, क्यूटिकल की लेयर होती है, ठीक है, क्यूटिकल की लेयर होती है जो आउटसाइड में होती है, ठीक है, बाहर की तरफ क्यूटिकल की लेयर होती है, ठीक है, बहुत बढ़िया, क्यूटिकल की लेयर होती है। यूं ये बॉडी है, इस पे एक क्यूटिकल की लेयर होती है, ये क्यूटिकल की लेयर, ठीक है, ये क्यूटिकल है, ठीक है, हाँ, क्यूटिकल की लेयर होती है। और इस क्यूटिकल के नीचे ये क्यूटिकल हो गई, इसके नीचे एपिडर्मिस है, ये क्या है, एपिडर्मिस। और टू मसल लेयर भी होती है, टू मसल लेयर भी होती है जो कि सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडनल होती है, ठीक है, circular and longitudinal and inner most coelomic epithelium, ठीक है, और सिलोमिक एपिथेलियम भी होती है, ठीक है, and inner most coelomic epithelium होती है। अब देखो जो इसकी एपिथेलियम होती है वो कैसी होती है, कॉलमनर एपिथेलियम होती है, ठीक है, कैसी होती है, सिलोमिक एपिथेलियम कैसी होती है, अब वो कॉलमनर होती है, ठीक, कॉलमनर टाइप की एपिथेलियम होती है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The epidermis is made up of single layer of columnar, columnar epithelial cells, है ना, इसने कहा है made up of, made up of single layer of columnar epithelial cell which contain secretory gland. अब देखो जो एपिथेलियल होती है, ठीक है, सिलोमिक एपिथेलियम होती है, तो उसमें जो ग्लैंडुलर सेल्स भी होती है, ठीक है, ग्लैंड सेल्स भी होती है उस एपिथेलियम में जो कि, अ, सीक्रेशन करती है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The alimentary canal is straight tube. अब देखो एलिमेंट्री कैनाल स्ट्रेट ट्यूब होती है और फर्स्ट टू लास्ट सेगमेंट में प्रेजेंट होती है, फर्स्ट टू लास्ट तक पाई जाती है, ठीक है, फर्स्ट टू लास्ट, ठीक है। A terminal mouth opens into buccal cavity. अब देखो जो माउथ है वो ओपन इनटू बकल कैविटी, ठीक है, बक्कल कैविटी में ओपन होता है माउथ, है ना, माउथ किसमें ओपन होता है, बक्कल कैविटी, है ना, बक्कल कैविटी होता है one two three segment, buccal cavity one two three, ये माउथ है, ये बक्कल कैविटी है, ये वाली, ये वाली, ये इतना रीजन बक्कल कैविटी का है, ठीक है, ये बक्कल कैविटी का है, ये वाला रीजन, ठीक है, ये बक्कल कैविटी का है वन टू थ्री सेगमेंट, है ना, one two three segment, one two three segment which leads into muscular pharynx, है ना। अब जिसमें जो लीड्स इनटू मस्कुलर फेरिंग्स, उसके बाद में ये कहाँ पर ओपन होता है, जो बक्कल कैविटी है वो फेरिंग्स में ओपन होती है, मस्कुलर फेरिंग्स, फेरिंग्स कैसी होती है, मस्कुलर होती है, ठीक है। A small narrow tube oesophagus. अब देखो जो है फेरिंग्स है वो आगे इसोफेगस में ओपन होती है। इसोफेगस माउथ है वो buccal cavity, buccal to pharynx, pharynx to oesophagus, है ना। इसोफेगस जो कि fifth to seven segment, pharynx होती है फोर्थ सेगमेंट, ठीक है, फेरिंग्स होती है फोर्थ सेगमेंट, और जो इसोफेगस होती है वो फिफ्थ टू सिक्स सेवेंथ, ठीक है, fifth to seven continues into a muscular gizzard, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट जो इसोफेगस है वो मस्कुलर गिजार्ड में है वो ओपन होती है। मस्कुलर गिजार्ड होती है eight to nine, eight to nine segment में प्रेजेंट होती है वो गिजार्ड होती है, ठीक है। अब देखो गिजार्ड का जो फंक्शन है वो ग्राइंडिंग करना, जो इसका जो फूड आया है ना, जो it helps in grinding the soil particle and decaying leaves, है ना, जो लीव्स है और सॉइल पार्टिकल है उनको है वो ग्राइंडिंग करना, उनको है वो पीसने का काम करती है। क्या करती है? ग्राइंडिंग का काम करती है गिजार्ड, है ना, जो कि एट टू नाइन सेगमेंट में प्रेजेंट होती है, ठीक है, एट टू नाइन सेगमेंट, ठीक है। Next the stomach extends from nine to fourteen segment. अब स्टोमक होता है वो नाइन टू फोर्टीन सेगमेंट में प्रेजेंट होता है, नाइन टू फोर्टीन सेगमेंट, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नाइन टू फोर्टीन सेगमेंट है ना। और अब देखो फूड में क्या होता है, अब देखो फूड जो मिट्टी खाता है, ये तो सॉइल खाता है, जो है वो earthworm का जो फूड है वो सॉइल है, ठीक है। क्या है? सॉइल। तो सॉइल के अंदर ह्यूमस होगी, ह्यूमस में ह्यूमिक एसिड होता है, ठीक है। तो ह्यूमिस, ह्यूमस है तो उसमें ह्यूमिक एसिड होता है, ठीक है। तो ह्यूमिक एसिड होता है ना, जो स्टोमक में जो एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ ग्लैंड होती है, कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है, कैल्सीफेरस ग्लैंड है ना, क्या होती है? कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है, क्या होती है? कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है। और इसमें जो कि एसिड को न्यूट्रलाइज करने की जो पावर होती है, ठीक है, ये है वो एसिड को न्यूट्रलाइज करती है, neutralise the humic acid present in the humus, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। नाइन टू फोर, फोर्टीन में ये होता है, जो स्टोमक होता है। अब the food of earthworm decaying leaves and organic matter mixed with soil, ठीक है। अब देखो कुछ भी नहीं, जो डिकेइंग लीव्स होती है जो इसका फूड एंड जो सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर होता है, ठीक है, बस ये इसका और जो फूड होता है एंड कैल्सीफेरस ग्लैंड होती है वो प्रेजेंट होती है स्टमक में और जो न्यूट्रलाइज करती है ह्यूमिक एसिड को जो प्रेजेंट होता है ह्यूमस में, ठीक है, बहुत बढ़िया। Intestine start fifteen to last segment, ठीक है, अरे कोई बात नहीं, जो इंटेस्टाइन, हाँ इंटेस्टाइन फिफ्टीन टू स्टार्ट होती है, हाँ कोई बात नहीं, fifteen segments onwards and continues till the last segment, ठीक है, लास्ट सेगमेंट तक होती है जो fifteen to last segment intestine होती है, ठीक है। A pair of short and conical intestine caeca, अब देखो जो short and conical intestinal caeca होती है वो प्रेजेंट होती है ट्वेंटी सिक्स्थ सेगमेंट में, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स सेगमेंट में इंटेस्टाइनल सीकी होती है। देखो mouth to pharynx, mouth to buccal cavity, buccal cavity to pharynx, pharynx to oesophagus, oesophagus to gizzard, gizzard to stomach, है ना। स्टोमक से जाएगा इंटेस्टाइन में, ठीक है, इंटेस्टाइन में, ठीक है, आगे इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन में जो ट्वेंटी सिक्स पार्ट है उसमें सीकम होता है, ठीक है, जो सीकी होती है, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स पार्ट पर सीकी होती है, सीकी ट्वेंटी सिक्स टू लास्ट, है ना, लास्ट या नहीं है, जो ट्वेंटी सिक्स सेगमेंट में सीकी होती है ना, ट्वेंटी सिक्स में तो सीकी होती है, but except the last twenty three, twenty third to twenty fifth segment in the presence of internal median wall called typhlosole, है ना, क्या क्या मतलब इट इज कॉल्ड टाइफोसोल, है ना। सीकी हमने देख लिया, सीकी होती है वो ट्वेंटी सिक्स सेगमेंट होती होती है, और जो कैरेक्टराइज फीचर ऑफ इंटेस्टाइन है ना, जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ना, वो है ट्वेंटी सिक्स के आफ्टर होता है, बट जो लास्ट के ट्वेंटी थ्री एंड और ट्वेंटी फिफ्थ सेगमेंट होते हैं ना, जो तेईस और पच्चीस सेगमेंट, लगभग तेईस से पच्चीस अप्रोक्सीमेट है ना, जो होते हैं उनमें जो है वो टिफ टाइफ्लोसोल नहीं होता। टाइफ्लोसोल क्या होता है? टाइफ्लोसोल होता है वो होता है, टाइफ्लोसोल होता है वो अपना प्रेजेंस ऑफ इंटर जो डोर्सल वॉल है, ठीक है, मीडियन फोल्ड होते हैं ना, जो इंटरनल मीडियन फोल्ड होते हैं ना, वही होते हैं वो टिफ टाइफ्लोसोल होता है, ठीक है, टाइफ्लोसोल होता है वो होता है जो फोल्ड होते हैं ना इंटेस्टाइन में, उन्हें हम टाइफ्लोसोल कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइफ्लोसोल, है ना, बहुत बढ़िया, टाइफ्लोसोल कहते हैं, ठीक है, जो कि last twenty third to twenty fifth मतलब इनमें प्रेजेंट नहीं होता है, वो टाइफ्लोसोल होता नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट दिस इंक्रीज, अब देखो टिफ्लोसोल क्या करता है, अब देखो यहाँ पर ये दिख रहा है आपको टिफ्लोसोल, यहाँ पर ये क्या करता है, ये इफेक्टिव एरिया ऑफ एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करता है, increase the effective area of absorption in the intestine, है ना, इंटेस्टाइन का इन जो एरिया है ना, इफेक्टिव एरिया ऑफ एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करता है, ठीक है। The alimentary canal opens to the exterior by small round aperture called, है ना, जो एनस है ना, जो लास्ट में जो एक्सटीरियर बाय किसके द्वारा एक्सटीरियर होती है, एनस के द्वारा, राउंडेड एपरेचर होता है, small rounded aperture, it is called anus, है ना, एनस होता है वो, ठीक है, बहुत बढ़िया। Next the ingested ingested organic rich soil passes through the digestive tract where digestive enzyme break down complex food into smaller absorbable unit. These simpler molecule are absorbed through intestine membrane and are utilized, है ना। जो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं ना, कॉम्प्लेक्स फूड को कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल में कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि जो स्मॉल मॉलिक्यूल में, ठीक है, सिंपल मॉलिक्यूल में, ठीक है, सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है, सिंपल मॉलिक्यूल में। अब इनको है वो जो एब्जॉर्ब किया जा सकता है, अब इनको एब्जॉर्ब करते हैं, एब जॉब, ठीक है, अब इनको एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो इंटेस्टाइन का फंक्शन क्या है, कॉम्प्लेक्स जो एंजाइम होते हैं उनका फंक्शन होता है, कॉम्प्लेक्स मटेरियल आता है उसको है वो अपना सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है, और बाद में सिंपल ही का ही एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेक्स्ट फेरिटिमा। अब देखो Pheretima, Pheretima exhibit a close type of blood. अब देखो फेरिटिमा होता है उसमें क्लोज टाइप ऑफ जो blood vascular system, circulatory system कैसा होता है, ब्लड जो है क्लोज टाइप का, ठीक है, क्लोज टाइप का होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। जिसमें जो ब्लड होता है वो वेसल्स में प्रेजेंट होता है, कैपिलरीज में होता है, हार्ट में होता है, ठीक है, हार्ट कैपिलरी इसमें ही होता है, ठीक है। Due to close circulatory system blood is है ना, blood is confined to the heart and blood vessel, ठीक है, ओनली ब्लड है वो हार्ट और ब्लड वेसल्स में ही प्रेजेंट होता है, ठीक है, उस तक ही लिमिटेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कॉन्ट्रैक्शन है वो keep, keep blood circulating in one direction, है ना, जो इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है, बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन है ना, वो सर्कुलेशन का एक ही डायरेक्शन में है वो होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट स्मॉलर, जो स्मॉलर ब्लड वेसल्स होती है वो सप्लाई द ब्लड को सप्लाई करती है gut, gut, nerve cord and the body wall, ठीक है। जो स्मॉलर जो ब्लड वेसल्स होती है ना, स्मॉलर ब्लड वेसल जो कि gut, nerves cord and body wall है ना, nerve cord and body wall को जो कि है वो सप्लाई करती है ब्लड, ठीक है, बहुत बढ़िया। Blood glands are present in four fifth six segment, ठीक है। ये जो ब्लड ग्लैंड होती है ना, जो प्रेजेंट किधर होती है, फोर फिफ्थ सिक्स, इन तीन सेगमेंट में है वो ब्लड ग्लैंड्स होती है, और ये प्रोड्यूस करती है blood cells and blood plasma, जो ब्लड सेल्स एंड हीमोग्लोबिन है ना, blood cells and haemoglobin which जो कि है वो डिसॉल्व इन ब्लड प्लाज्मा, ये डिसॉल्व हो जाते हैं ब्लड प्लाज्मा में, ठीक है, ब्लड सेल्स एंड हीमोग्लोबिन। अब देखो प्रोड्यूस क्या करती है, ब्लड सेल्स एंड हीमोग्लोबिन, ठीक है, बहुत बढ़िया। फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ सेगमेंट में क्या प्रेजेंट होती है, जो ब्लड ग्लैंड्स होती है। ब्लड ग्लैंड क्या प्रोड्यूस करती है, ब्लड ग्लैंड प्रोड्यूस करती है ब्लड सेल्स एंड हीमोग्लोबिन, और यह हीमोग्लोबिन है वो dissolved in blood plasma. Okay, समझ में आ रहा है बच्चों, समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिए बच्चों, है ना। Next blood cells are phagocytic in, अब देखो ब्लड सेल्स होती है वो फैगोसाइटिक इन नेचर होती है, ठीक है, मतलब बाहर से कोई भी आएगा उसको है ना, जो नष्ट कर देगी उसको, है ना, उसको मार के खा जाएगी, ठीक है, ये होता है इसका काम। Earthworm lacks specialised breathing device. अब देखो इसमें स्पेशलाइज्ड कोई भी ब्रीथिंग डिवाइस तो होता नहीं है जो कि रेस रेस्पिरेशन करे। Respiratory exchange occurs through moist body surface into, ठीक है, their blood stream, ठीक है, बहुत बढ़िया। जो कि रेस्पिरेशन होता है ना, तो उसकी जो सरफेस होती है ना, जो बॉडी सरफेस जो कि मॉइस्ट होती है, मॉइस्ट सरफेस होती है, उस मॉइस्ट सरफेस से ब्लड में है वो, ब्लड में है वो, है वो सर, जो कि रेस्पिरेशन होता है, ठीक है, उसमें जो ऑक्सीजन को पहुंचाता है, ठीक है, मॉइस्ट से, moist surface to blood vessels में, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब थोड़ा सा हम इसके डायग्राम को देखते हैं, है ना, डायग्राम को देखते हैं। माउथ होता है वो फर्स्ट सेगमेंट में होता है, ठीक है, फर्स्ट सेगमेंट माउथ होता है, ठीक है। फेरिंग्स होती है वो फोर्थ सेगमेंट में होती है, ठीक है, कौन से फोर्थ में। इसोफेगस होती है वो फिफ्थ टू सेवन सेगमेंट में होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो एट टू नाइन होती है वो गिजार्ड होती है, ठीक है। गिजार्ड का फंक्शन क्या है, grinding of the decaying leaves and जो सॉइल है उसको, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट स्टोमक होता है, स्टोमक होता है वो तो नाइन टू फोर्टीन सेगमेंट में होता है। स्टोमक होता है नाइन टू फोर्टीन सेगमेंट, इसमें एंजाइम होती है, एक सेल्स जो ग्लैंड होती है कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है, कैल्सीफेरस ग्लैंड जो कि प्रेजेंट इन द स्टोमक होती है, जो कि न्यूट्रलाइज करती है ह्यूमस को, ठीक है, ह्यूमस में ह्यूमिक एसिड होता है उसको न्यूट्रलाइज करती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है जो कि नेक्स्ट आता है pre typhlo typhlosolar part of intestine, ठीक है, ठीक है, जो टिप्लोसोलर से पहले का जो टिप्लोसोल आपने देखा था वो 26 सेगमेंट टू लास्ट तक होता है, ठीक है, लास्ट में twenty third to twenty fifth में नहीं होता, बट जो कि टिप्लोसोलर से पहले का है, इसलिए टिप्लोसोलर से पहले का पार्ट है, इसलिए प्री टिप्लोसर पार्ट ऑफ है वो इंटेस्टाइन का है, ठीक है। इंटेस्टाइनल सीकम है जो हमने देखा 26 में सीकी होती है, सीकी होती है 26 में क्या होती है, सीकी, ठीक है, 26 सेगमेंट में क्या होती है, सीकी होती है, है ना, हाँ, तो वो सीकी होती है, वो इसमें देख लिया हमने, सीकी भी देख लिया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, लिम्फ ग्लैंड होती है, ये देखो लिम्फ ग्लैंड भी होती है, ठीक है। Next typhlosolar part of typhlosolar part of intestine. अब यहाँ से टिप्लोसोलर पार्ट स्टार्ट होता है वो 26 सेगमेंट से स्टार्ट होता है, ठीक है। अब देखो इंटेस्टाइन ल्यूमेन है, ये टिप्लोसोल यहाँ से जो बताया गया है कि ऐसा होता है, जो कि इफेक्टिव एरिया ऑफ एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें कहा the excretory organ occur as segmentally arranged coil tubules called nephridia, ठीक है, बहुत बढ़िया।
नेफ्रिडिया का जो एक्सक्रीटरी Organ है सेगमेंटली जो अरेंज कॉइल ट्यूबल है, कॉइल ट्यूबल जिन्हें हम नेफ्रिडिया कहते हैं, that is called nephridia, ठीक है, नेफ्रिडिया, ठीक है। और सिंगुलर यानी कि एक को नेफ्रिडियम कहते हैं, क्या कहते हैं, नेफ्रिडियम। और नेफ्रिडिया है वो थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है, थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है, थ्री टाइप के होते हैं। सेप्टल नेफ्रिडिया, ठीक है, septal nephridia, integumentary nephridia and pharyngeal nephridia, ठीक है, बहुत बढ़िया। कितने प्रकार के होते हैं, थ्री टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, सेप्टल होते हैं, इंटेगुमेंट्री एंड फेरेंजियल, ठीक है। जो कि सेप्टल होता है वो फिफ्टीन टू लास्ट, ठीक है, सेगमेंट में होता है, ठीक है, फिफ्टीन टू लास्ट। अब सेप्टल होता है ना तो वो फिफ्टीन टू लास्ट सेगमेंट में होता है, ठीक है, फिफ्टीन टू लास्ट। और इसकी ओपनिंग होती है वो इंटेस्टाइन में होती है। जो सेप्टल नेफ्रिडिया होती है ना, सेप्टल नेफ्रिडिया की ओपनिंग है ना, ओपनिंग है वो इंटेस्टाइन में होती है जो, ठीक है। और ये प्रेजेंट होते हैं फिफ्टीन टू लास्ट। और प्रेजेंट कहाँ होते हैं, present on both side of intersegmental septa of segment. अब इसको दिखाएँगे फोटो में, जो इसमें इमेज है उसमें बताएँगे। जो इंटरसेप्टल यहाँ बताया हुआ है, ठीक है, इंटरसेप्टल दो बहुत साइड में प्रेजेंट है, इधर भी है इधर भी है। ये इंटर, ये बीच में है ना इंटरसेगमेंटल जो है ये वाली, ये ग्रूव है, इंटरसेगमेंटल ग्रूव, और इसके बहुत साइड में प्रेजेंट है, इधर भी प्रेजेंट है इधर भी प्रेजेंट है, ठीक है, बहुत साइड में प्रेजेंट है, इसीलिए हमने इसको जो कि है वो बहुत साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। सेप्टल है वो क्यों है सेप्टल, क्योंकि ये ग्रूव पे प्रेजेंट है, इंटर जो सेगमेंटल ग्रूव पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट है जो कि इंटेगुमेंट्री, ठीक है। Integumentary nephridia attach to line of body. अब देखो इंटेगुमेंट्री होता है वो बॉडी की, बॉडी पर प्रेजेंट होता है, बॉडी की वॉल के नीचे जस्ट, ठीक है। Lining of body of segment three to last. अब देखो थ्री टू लास्ट होते हैं, ठीक है, ये थ्री टू लास्ट होते हैं, ठीक है, प्रेजेंट का, किसमें होते हैं, थ्री टू लास्ट सेगमेंट में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इसका जो ओपनिंग होती है वो बॉडी की बाहर होता है, बॉडी सरफेस पर होती है, इसकी ओपनिंग होती है बाहर होती है बॉडी सरफेस पे, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट था फेरेंजियल नेफ्रिडिया, वो था four fifth six, four fifth six segment पर प्रेजेंट होता है। देखो ये देख रहे हैं हम, ये देखो जो, जो फेरेंजियल नेफ्रिडिया है वो फोर, ये फिफ्थ जो सिक्स्थ है, ये फोर फिफ्थ एंड ये फोर्थ, फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ, इन जो तीनों में होता है वो फेरेंजियल नेफ्रिडिया होता है, ठीक है। फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ में होते हैं, जो कि थ्री पेयर रहते हैं, एक पेयर, एक पेयर ये, दूसरा एंड तीसरा, ठीक है, ये पेयर होते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, थ्री पेयर मतलब सिक्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, this different type of nephridia are basically similar in structure. अब ये डिफरेंट टाइप के जो कि है नेफ्रिडिया, बट बेसिकली है वो कैसे होते हैं, सिमिलर ही होते हैं, ठीक है, नेफ्रिडिया सिमिलर होते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेफ्रिडिया रेगुलेट द वॉल्यूम। अब देखो नेफ्रिडिया रेगुलेशन करता है, रेगुलेट करता है जो कि volume of body and composition of the body fluids है ना, composition of body fluid and the volume of the body, ठीक है, उसका वॉल्यूम ऑफ बॉडी फ्लूइड उनका जो कि रेगुलेशन करता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, A nephridium start out as a funnel that collect excess fluid from coelomic chamber. अब देखो सिलोमिक चैम्बर से नेफ्रिडिया यूँ फनल लाइक स्ट्रक्चर होता है, वहाँ से ये है वो जो कि एक्सेस है वो फ्लूइड को ज़्यादा मात्रा में फ्लूइड को कलेक्ट करता है, ठीक है, कलेक्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये फनल लाइक स्ट्रक्चर होती है, स्टार्टिंग पार्ट, स्टार्टिंग पार्ट है वो इसका है वो फनल लाइक स्ट्रक्चर होती है। Next, next funnel connected with tubular part. अब देखो फनल होता है ना, फनल, ये फनल था, ये आगे ट्यूबुलर पार्ट से कनेक्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट फनल है वो ट्यूबुलर पार्ट से कनेक्ट होता है, which delivers the waste through a pore to the surface in the body wall into a digestive tube, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, जो कि wastage through a pore to surface, है ना, जो pore to surface in the body wall into the digestive tube. अब देखो वो जो थे ना वेस्टेज पदार्थ जो कि डाइजेस्टिव ट्यूब में आ गए, ठीक है, फिर बाहर ठोक दिए जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, नर्वस सिस्टम, नर्वस सिस्टम देखो पहले इसका जो डायग्राम देख लेते हैं, चलो ये वाला डायग्राम देखते हैं। नेफ्रिडिया, जो नेफ्रिडिया फेरेंजियल टाइप के नेफ्रिडिया देख रहे हैं आपको, इसमें फेरेंजियल टाइप के नेफ्रिडिया बताए गए और तीनों बताए, ठीक है, बट ये, ये फेरेंजियल टाइप का वन टू थ्री, ये तीनों ही फेरेंजियल टाइप जिनकी ये डक्ट बताई है, ठीक है, ये डक्ट, ये डक्ट है जो थ्री पेयर है, fourth fifth six tuft of जो इसमें बताई है, ठीक है, tuft of pharyngeal nephridia, pharynx है, ये ब्लड ग्लैंड्स है जो कि blood cells and haemoglobin secrete करते हैं, ठीक है, बनाते हैं। ये बक्कल कैविटी कोई बात नहीं, देख लिया है, ठीक है। नेक्स्ट इंटेगुमेंट्री जो कि, जो कि बॉडी सरफेस पे होती है, ठीक है, बॉडी सरफेस पे होते हैं जो इंटेगुमेंट्री जो होते हैं, ठीक है, पूरी बॉडी पे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इंटेगुमेंट्री जो कि होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंटेगुमेंट्री होते हैं थ्री टू लास्ट होते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, थ्री टू लास्ट मतलब पूरी पे ही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो नेक्स्ट है फॉरेस्ट ऑफ इंटेगुमेंट्री, अब बहुत ज़्यादा होते हैं तो उसे इसलिए हमने इसने बता दिया फॉरेस्ट ऑफ इंटेगुमेंट्री ज़्यादा है इसलिए फॉरेस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट सेप्टल नेफ्रिडिया जो कि फिफ्टीन टू लास्ट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं, earthworm का नर्वस सिस्टम कैसा होता है, ठीक है। Nervous system is basically represent by ganglia, ठीक है, गैंग्लिया से प्रेजेंट किया गया, arranged segment wise on the ventral pair. अब देखो इसमें डबल नर्व कॉर्ड होता है जो कि वेंट्रल होता है, ठीक है, वेंट्रल साइड में, क्योंकि ये इनवर्टिब्रेट है, इनवर्टिब्रेट में होता है वो होता है डबल, जो कि देखो अपन में होता है, जो कॉर्डेट्स में होता है वो होता है कैसा होता है, जो कि होता है डोर्सल होता है, डोर्सल साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अपना जो नर्व कॉर्ड होता है वो डोर्सल साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो कि इसने कहा है पेयर्ड नर्व कॉर्ड है वो प्रेजेंट है वेंट्रल साइड में, ठीक है, सेगमेंट वाइज अरेंज है, ठीक है। The nerve cord in the anterior region three to four, three and fourth segment bifurcate laterally encircling the pharynx and joins the cerebral ganglia dorsally to form a ring, है ना। अब देखो थ्री टू फोर्थ सेगमेंट पे होता है, ठीक है, थ्री टू फोर्थ सेगमेंट हम देख सकते हैं जिसमें यह जो है वो एनसर्कलिंग फेरिंग्स, फेरिंग्स को एनसर्कल करता है। यह देखो ये फेरिंग्स है, ठीक है, ये फेरिंग्स है, कलर चेंज करते हैं कोई बात नहीं, थोड़ा समझ में बढ़िया तरीके से आए, ठीक है, ठीक है, ये फेरिंग्स है, ये फेरिंग्स हमने फोटो इसका जो फेरिंग्स बताया, और यहाँ पर है वो ये एक गैंग्लिया है, ठीक है, ये गैंग्लिया कौन सा है, जो कि गैंग्लिया है वो इसको एनसर्कलिंग करेगा इधर से और इधर से थ्री टू फोर सेगमेंट में, ठीक है, जो इधर एनसर्कल कर दिया इसने, ठीक है, तो एक रिंग बन गई। ये देखो ना यहाँ पर प्रेजेंट था जो डोर्सल पर नर्व कॉर्ड था, ये डोर्सल नर्व कॉर्ड है जो कि डबल है, ठीक है, डबल है, इसने एनसर्कल किया किसको, जो कि किया है फेरिंग्स को, तो फेरिंग्स को करने पर ये एक रिंग बन गई, ठीक है, एक रिंग बनी, तो तो फॉर्म है ring. The cerebral ganglia along with other nerves in the ring integrate sensory input as well as command muscular response of the body. अब देखो इसके साथ में सेरेब्रल है वो जुड़ जाएगा, सेरेब्रल गैंग्लिया जुड़ेगा और बॉडी को है वो अपना जो सेंसरी वगैरह प्रोवाइड करेगा, ठीक है, रेस्पॉन्स देगा बॉडी को, ठीक है, बॉडी को रेस्पॉन्स देगा, ठीक है, sensory input as well as command muscular response, अब रेस्पॉन्स प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। अब ये इसका एक ब्रेन टाइप बन गया, ये इसका earthworm का ब्रेन है, ये क्या है, brain of, brain of earthworm, ठीक है, ये ब्रेन ऑफ earthworm है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब जो होता है ना इसमें आई नहीं होती, क्या नहीं होती है, आई नहीं होती, आई एब्सेंट होती है। Sensory system does not have eye but does possess light and touch sensitive organ, ठीक है, जो light and touch sensitive organ होते हैं, ठीक है, light and touch sensitive organ होते हैं, रिसेप्टर सेल्स होती है उनकी, रिसेप्टर सेल्स होती है बट I नहीं होती है इसमें, ठीक है। तो इससे है वो distinguish the light intensity and the to feel vibration in the ground. अब देखो इस रिसेप्टर सेल से ये है वो लाइट की इंटेंसिटी और ग्राउंड में जो वाइब्रेशन हो रहा है उसको ये जो कि डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
Worm है स्पेशलाइज्ड कीमोरिसेप्टर। अब देखो वर्म के पास में कीमोरिसेप्टर होता है, टेस्ट रिसेप्टर है ना, जो टेस्ट रिसेप्टर होता है मतलब कीमोरिसेप्टर, ठीक है, which react to chemical stimuli. अब देखो ये रिएक्ट करता है केमिकल स्टिमुलाई जो भी ये खाता है, मतलब जो फीड करता है, ठीक है, उससे से है वो इस, ठीक है, स्टिमुलस होता है, ठीक है। Next, these sense organs are located on the anterior part of the worm. अब देखो ये जो इतने ये सेंसरी Organ थे ना ये वाले, तो ये लोकेटेड कहाँ पर होते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं एंटीरियर पार्ट, यानी कि यहाँ पर आगे वाले पार्ट पे, ठीक है, इधर आगे वाले पार्ट पे होते हैं, यहाँ पर इस आगे वाले पार्ट पे प्रेजेंट होते हैं, ये इतना आगे वाला पार्ट है इधर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Next, earthworm is hermaphrodite. Hermaphrodite means bisexual, ठीक है, बाइसेक्सुअल मींस जो both testis and ovary are present in the same individual, मतलब एक ही जो है वो ऑर्गेनिज्म पे प्रेजेंट है, बोथ है वो सेक्स Organ, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। There are two pairs of testes present in the same tenth and eleventh segment, ठीक है, जो टू पेयर्स है, ठीक है, कितने पेयर है, टू पेयर ऑफ टेस्टिस जो कि प्रेजेंट है टेंथ एंड इलेवेंथ सेगमेंट, ठीक है, टेंथ एंड इलेवेंथ सेगमेंट, ठीक है, और बहुत बढ़िया, ठीक है। और इन जो टेंथ एंड इलेवेंथ सेगमेंट से वासा डिफरेंशिया निकलेगी और वो जाएगी एटीन सेगमेंट में। एटीन सेगमेंट में क्या है, मेल जेनिटल पोर, ठीक है, ठीक है। अब देखो टेंथ एंड इलेवेंथ सेगमेंट में तो होता है टेस्टिस जो कि टू पेयर होते हैं, ठीक है। There vasa deferentia runs up to 18th segment where they join the prostatic duct, है ना। और जो ये डिफरेंशिया होती है, ये डिफरेंशिया प्रोस्टेटिक डक्ट से ज्वाइन होती है, ठीक है, ज्वाइन होती है, बहुत बढ़िया, वहाँ पर 18 सेगमेंट में जाकर, ठीक है। नेक्स्ट, और वहाँ पर टू पेयर ऑफ है वो, अ, पोर्स जो कि मेल जेनिटल पोर होते हैं, टू, टू पेयर होते, मतलब टू होते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है two pair of, next two pair of accessory gland are present, one pair each 17 and 19, ठीक है। अब इसमें आपको फिगर में बताते हैं, ठीक है। देखो तो यहाँ पर ये फिगर दिया हुआ है, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिगर में जो टेस्टिस है ना, टेस्टिस, ये देखो टेस्टिस सैक विथ टेस्टिस, ठीक है, तो ये है वो प्रेजेंट होते हैं टेन टू इलेवन में, एक दो थ्री फोर, ये प्रेजेंट हो गए, ठीक है, तो फोर हो गया, मतलब टू पेयर है, टेंथ एंड इलेवन सेगमेंट में प्रेजेंट हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। और अब जो यहाँ से डक्ट जाएगी वो जाएगी, अ, वासा डिफरेंशिया, वासा डिफरेंशिया यहाँ से निकलेगी और वो जाएगी एटीन सेगमेंट में। एटीन सेगमेंट में ज्वाइन किससे होगी, वो होगी प्रोस्टेटिक डक्ट से। प्रोस्टेटिक डक्ट है ना, प्रोस्टेटिक डक्ट से है वो कनेक्ट होगी और है ना, ज्वाइन होगी और फिर वहाँ से आउट हो बाहर निकल जाएगी, बाहर ओपनिंग होगी जो कि मेल जेनिटल पोर की होगी, ठीक है। तो फिर 18 की बात हो रही थी, ठीक है, बहुत बढ़िया। 18 के अंदर जो है वो है वो मेल जेनिटल पोर होता है 18 सेगमेंट में, ठीक है, जो कि टू होते, ठीक है। देखो देखो यहाँ पर देखते हैं हम कहाँ पर थे अभी, हाँ सेवनटीन, हाँ सेवनटीन एंड एटीन सेगमेंट पे वन वन पेयर है वो एसेसरी ग्लैंड होती है, एक दो तीन चार। अब देखो ये सेवनटीन सेगमेंट है, ये नाइनटीन सेगमेंट है, यहाँ पर एसेसरी ग्लैंड है, ठीक है, एसेसरी ग्लैंड है, ये भी एसेसरी है, ये भी एसेसरी, ये दोनों एसेसरी ग्लैंड है, जो कि सेवनटीन और नाइनटीन है वो सेगमेंट पे प्रेजेंट होती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। Next, next the common prostate and spermatic duct. अब देखो कॉमन जो कॉमन प्रोस्टेट थी और स्पर्मेटिक डक्ट थी, जो वासा डिफरेंशिया थी, open into, opens to exterior by pair of male genital pore. अब देखो एक पेयर होता, मैंने बताया ना कि दो पोर्स होते हैं, दो पोर्स यानी कि वन पेयर ऑफ जो ओपनिंग होती है मेल जेनिटल पोर की ओपनिंग होती है, जो कि 18 सेगमेंट में होती है। 18 सेगमेंट में किधर होती है? वेंट्रोलेटरल साइड में होती है, वेंट्रोलेटरल साइड में होती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Four pairs of, four pair of spermathecae are located six to nine segment, ठीक है। जो स्पर्मेथिकी होती है वो स्पर्म को कलेक्ट करती है, ठीक है, स्पर्मेथिकी होती है, spermathecae are located six to nine, one pair in each segment, ठीक है। देखो ये सिक्स्थ है, देखो सिक्स टू नाइन इसने कहा कि सिक्स टू नाइन, ठीक है, ये देखो सिक्स्थ है, सिक्स में प्रेजेंट है, सेवन पे प्रेजेंट है, एट्थ में है, नाइन में, और ईच, ईच में एक में कितने है, दो पेयर है, ठीक है, मतलब एक में कितने है, दो है। समझ में आ रहा है? ऐसे नहीं करना है कि एक में दो पेयर है, है ना, एक में दो है, एक में दो है मतलब एक में एक जोड़ी है, एक में एक पेयर है, ठीक है, बहुत बढ़िया। देखो और ये होता है इंटरसेगमेंटल जो होती ग्रूव्स उस पर प्रेजेंट होती है, फिफ्थ सिक्स है ना, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, तो यहाँ पर प्रेजेंट होती है, इधर, यहाँ पर, यहाँ पर, हमने पहले बताया ना पहले फिगर में, इधर प्रेजेंट होती है, ठीक है, एक और, ठीक है, यहाँ पर, इधर, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमने देखा है कि दे रिसीव, अब देखो स्पर्मेथिक का फंक्शन क्या है, तो इस जो कि स्टोर करते हैं स्पर्मेटोजोआ, ठीक है, ड्यूरिंग द कॉपुलेशन, कॉपुलेशन होगा ना तब स्पर्मेटोजोआ को स्टोर करेगी, स्पर्म को स्टोर करेगी, ठीक है। नेक्स्ट बहुत बढ़िया। One pair of ovaries, ovaries is attached at the intersegmental septum, ठीक है। अब देखो जो ट्वेल्थ एंड थर्टीन सेगमेंट में प्रेजेंट होती है। कितनी होती है? जो कि होती है वन पेयर, ठीक है, वन पेयर ऑफ ओवरीज, ठीक है, वन पेयर ऑफ, ये आपको याद रखना है, one pair of pair of ovaries is attached at the intersegmental septum. अब देखो जो थर्टीन एंड फोर्टीन का इंटरसेगमेंटल सेप्टम है ना, इंटरसेगमेंटल सेप्टम है ना, ट्वेल्थ एंड थर्टीन का, ठीक है, ट्वेल्थ एंड थर्टीन, ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर ये ओवरी दिख रही है ना आपको, ये वाली ओवरी, तो ये ओवरी है वो ट्वेल्थ एंड थर्टीन सेगमेंट के इंटरसेगमेंटल सेप्टम पर प्रेजेंट होती है, ठीक है, जो ओवरी होती है वन पेयर होती है, ठीक है। नेक्स्ट बहुत बढ़िया, over ovarian funnels are present beneath the ovaries. अब देखो ओवरीज के नीचे जो फनल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, नेक्स्ट ओवरीज के नीचे फनल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, विच कंटिन्यू इनटू ओविडक्ट। अब देखो जो फनल होते हैं वो ओविडक्ट में, जो कि आगे ओविडक्ट आती है, ठीक है, ओविडक्ट में खुलते हैं, ज्वाइन टुगेदर। अब देखो ओविडक्ट होती है, ये ओविडक्ट, ये ओविडक्ट, ये आपस में ज्वाइन करेगी और एक टुगेदर ओपनिंग बनाती है वेंट्रल साइड में फीमेल जेनिटल पोर की, ठीक है, फीमेल जेनिटल पोर की ओपनिंग बनाती है, ठीक है। Together and open on ventral side a single median female genital pore on fourteen segment. कहाँ हो जो ओपन होता है यहाँ पर होती है फोर्टीन सेगमेंट पे, यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट बहुत बढ़िया, नेक्स्ट आते हैं a mutual exchange of sperm, ठीक है, जो इनका mutual exchange of sperm occurs between two worms during mating. जब मैटिंग होती है ना दोनों में, तो इनके बीच में स्पर्म है वो एक्सचेंज होता है, मतलब एक, इसको थोड़ा फिगर में बताते हैं आपको, है ना, एक, एक है वो earthworm ये है, ठीक है, एक earthworm ये है, दूसरा earthworm ये है, ठीक है, दूसरा earthworm ये है, इसका माउथ ये है, इसका माउथ ये है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि स्पर्मेथिकी कहाँ प्रेजेंट होती है, स्पर्मेथिकी प्रेजेंट कहाँ होती है, स्पर्मेथिक आपको आप ऊपर वाले फिगर में बताते हैं, है ना, अरे कोई बात नहीं, ठीक है, ऊपर वाले फिगर में बताते हैं, ठीक है। ये देखो सिक्स, ये देखो six seven six to nine में स्पर्मेथिकी प्रेजेंट होती है, ठीक है, सिक्स टू नाइन में स्पर्मेथिकी प्रेजेंट होती है, कहाँ होती है, कोई बात नहीं, फिगर डिलीट हो गया, दोबारा बनाएंगे, ठीक है। ये हो गया, ठीक है, एक earthworm ये हो गया, दूसरा earthworm ये हो गया, ठीक है, दो earthworm हमने देखा, ठीक है, ये दो earthworm हमने बनाए, तो इसमें फोर्टीन पे क्या होती है स्पर्मेथिकी, और जो मेल जो जेनिटल पोर होता है वो कहाँ पर प्रेजेंट होता है, वो प्रेजेंट होता है एटीन्थ पे, है ना, एटीन्थ में होता है वो मेल जेनिटल पोर होता है। तो यहाँ पर स्पर्मेथिकी है, यहाँ स्पर्मेथिकी है, और यहाँ एटीन जेनिटल पोर है, ठीक है, यहाँ स्पर्मेथिकी, यहाँ इस, यहाँ स्पर्मेथिकी है, और यहाँ पर है वो, यहाँ पर है वो जेनिटल पोर है, यहाँ पर मेल जेनिटल पोर है, यहाँ पर मेल जेनिटल पोर है, यहाँ स्पर्मेथिकी है, स्पर्मेथिकी है, ठीक है। और इसमें, इसमें यहाँ पर है वो स्पर्मेटिक ही है और इधर एटीन्थ पे मेन जो मेल जेनिटल पोर है, ठीक है। तो यहाँ से स्पर्म इसमें आएँगे और इधर से स्पर्म, स्पर्म इसमें जाएँगे, ठीक है। एक्सचेंज हो रहा है, म्यूचुअल, म्यूचुअल एक्सचेंज और स्पर्म अकर जो मेटिंग के दौरान होता है। One worm has to find another worm, ठीक है, जो juxta, juxtaposing opposite gonadal opening exchange packets of the sperm called spermatophore, है ना। जो है ना, जो स्पर्म को पैकेट्स को ओपनिंग होती है ना, जो उनको कॉल्ड, मतलब उनको बोलते हैं स्पर्मेटोफोर्स, है ना। Exchanging packets of sperm called spermatophores, जो पैकेट्स होते हैं स्पर्म के उन्हें स्पर्मेटोफोर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखो जो इसका जो होता है ना, इसने कहा जक्स्टापोजिंग अपोजिट गोनाडल गोनाडल, ठीक है, जक्स्टापोजिंग। अब ये जक्स्टापोजिंग तो ये सीधे होते, बट ये दोनों के है वो उल्टे है, इसका ये इधर है ये और ये इधर है, दोनों ही जो है earthworm है वो अपोजिट है, जक्स्टापोजिंग नहीं है, जक्स्टापोजिंग का अपोजिट है, है ना। तो इसलिए, इसलिए बोला है जक्स्टापोजिंग अपोजिट, है ना, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट मैच्योर स्पर्म, अब देखो mature sperm and egg cells and nectar fluid are deposit in cocoon, ठीक है। अब देखो क्लाइटेलम में कोकून बनता है, ठीक है, क्लाइटेलम में कोकून होता है, ठीक है, क्लाइटेलम में कोकून होता है जिसमें स्पर्म होता है, एग्स होता है, न्यूट्रिटिव कुछ जो फ्लूइड होता है, ठीक है, न्यूट्रिटिव फ्लूइड और डिपोजिट, ठीक है, कोकून जो ग्लैंड सेल ऑफ क्लाइटेलम। अब देखो फर्टिलाइजेशन एंड डेवलपमेंट होता है वो कोकून में होता है, कोकून में होता है, किधर होता है कोकून, और कोकून है वो चला जाता है, उसको कोकून को किसी भी सेफ प्लेस पर है वो छोड़ देते हैं जो इस, जो है वो earthworm, ठीक है। और कोकून, ठीक है, कोकून है वो इनको प्रोवाइड करवाता है न्यूट्रिशन वगैरह, ठीक है। फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट बाद में होता है, जो कि किसमें होता है, कोकून में ही होता है, ठीक है। Next the o ova, ova means egg are fertilized by sperm cells. अब देखो एग है वो फर्टिलाइज होगा स्पर्म सेल से, जो कि कोकून में होगा, तो कोकून, ठीक है, within the cocoon which then slip off the worm and is deposit in और ऑन सॉइल, ठीक है, जो सॉइल में हो सकता है और सॉइल के ऊपर भी हो सकता है, ठीक है, जो कि बाद में स्लिप ऑफ कर देते हैं जो इन कोकून को, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखो कोकून है वो होल्ड करता है वर्म एम्ब्रियो, जो वर्म है वो earthworm का एम्ब्रियो को होल्ड किया है कोकून ने, और कोकून का जो एम्ब्रियो है वो after three weeks, after about three weeks each cocoon produce two to, अब देखो कोकून ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो एक कोकून होता है उससे two to twenty, each cocoon two to twenty जो कि बेबी वर्म्स को प्रोड्यूस करता है, बेबी वर्म को प्रोड्यूस करता है with an average four, average of four, average of four है ना, एवरेज ऑफ फोर, फोर के एवरेज से एक एक कोकून है वो two to twenty baby worms को प्रोड्यूस करता है, फोर के एवरेज से, फोर के एवरेज से टू टू ट्वेंटी है वो वर्म बेबी प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Development of earthworm is direct. अब देखो डेवलपमेंट ऑफ earthworm है वो डायरेक्ट होता है, मीन्स इसमें लार्वा नहीं होती, लार्वा स्टेज होती नहीं है, इसका मतलब क्या है, डायरेक्ट हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में थोड़ा बचा है अब earthworm का, ठीक है। Earthworm, अब देखो earthworm is known as friend of farmer, ठीक है, friend of farmer because of they make burrows in the soil. अब देखो बिल बनाते हैं सॉइल में इसको, है ना, सॉइल में burrows and making it porous, है ना, छेद बनाते हैं, पोरस बनाते हैं, ठीक है, पोर बनाते हैं, ठीक है, which helps in the respiration and penetration of developing plant root, है ना, जो प्लांट की रूट है ना उसको हेल्प मिलती है जो रेस्पिरेशन में एंड जो कि ग्रोथ करने में, ठीक है, हेल्प करती है जो, ठीक है। Next, the process of increasing fertility of soil by earthworm is called vermicomposting, है ना, वर्मी कंपोस्ट। अब देखो जो earthworm से हम, है ना, earthworm से हम है वो जो इंक्रीज करते हैं फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं वर्मी कंपोस्टिंग। क्या कहते हैं, वर्मी कंपोस्टिंग। अब स्पर्म को गेम फिशिंग, है ना, जो फिशिंग में भी मतलब यूज़ करते हैं, बाल्ट इन गेम फिशिंग, ठीक है, जो फिशिंग, जो फिश को पकड़ने के लिए, ठीक है, उसमें भी हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, आपको कैसा लगा है कमेंट करके बताइए मुझे आपको ये लेक्चर कैसा लगा है। और इसके बाद में हम पढ़ेंगे कॉकरोच के बारे में जो कि नेक्स्ट लेक्चर में आएगा, और इससे पहले वाले लेक्चर है वो मैं उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कीजिए अपनी यूट्यूब चैनल को, और इसी तरह से सब्स, सब्सक्राइब कीजिए ना, सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, चलो कोई बात नहीं, स्पेलिंग गलत होती रहती है, सब्सक्राइब है ना, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, ठीक है, चल नहीं रही है पेन इसलिए जो है ना राइटिंग सही नहीं आ रही, इसलिए चलता है, कोई बात नहीं, आपको नॉलेज चाहिए है ना, है ना, कोई बात नहीं, अपन को तो नॉलेज चाहिए है, नॉलेज समझ में आना चाहिए, बाकी लिखा कैसा हुआ भी हो ना। तो बच्चों बहुत बढ़िया, thanks for watching the video. Subscribe करना मत भूलिए, सब्सक्राइब तो करना ही है, सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। तो धन्यवाद बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद।